हाश, बड़ी मुश्किल से जाकर सोए हैं महेंद्र। गायत्री को लेकर बहुत रो रहे थे बेचारे। मैं क्या कहती हूँ, कल सुबह एक बार गायत्री आ जाएगी ना पग फेरा की रस्म के लिए, तो तू अपने दोनों हाथ जोड़कर एक बार उससे माफी मांग लेना। नहीं नहीं, हाथ नहीं, हाथ नहीं, कान कान पकड़ के माफी मांग लेना उससे। हाँ नहीं, कान नहीं, दंडवत दंडवत करके एक बार माफी मांग लेना, ताकि ये सब खत्म हो मामला अभी।
मम्मी, हमें माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं है। अपने परिवर्तन के नए नए आइडिया से अन्ना की परंपरा की दकियानुसी सोच को हरा के रहेंगे और उन्हें माफी मांगनी होगी।
अरे अभिजीत, मुक ने अभी ये हार ने जीत ने सब हैं बेटा, और अभी जाके सो जा, मुझे सुबह जल्दी उठकर रसोई की तैयारी भी करनी है।
मम्मी, आप बस अपनी बेटी के स्वागत की तैयारी करो, रसोई की जिम्मेदारी मेरी और पप्पा की।
हैं?
पप्पा ने तो मुझसे कहा है कि उनके हाथों का खाना गायत्री को बहुत पसंद है।
हाँ,
So we shall handle, don't worry, be happy.
मैं तो बस माताजी से एक ही प्रार्थना करती हूँ कि झट खत्म हो ये कलेश का अंधेरा और झट उगे खुशियों का सवेरा।
ज्योत्सना, और कितना टाइम?
हाँ हाँ बस हो गया। हो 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 झालं झालं झालं। अहो क्या हुआ?
अरे अरे रे, आशीर्वाद आशीर्वाद।
औक्षवंत हो।
चल चले।
गा, गायत्री, गा, गायत्री बेटा इस तरफ।
हाँ हाँ बाबा, बस बस निकले, आ ही रहे आ ही रहे।
अरे प्रभाकर बाड़ा किधर है समधी जी?
अरे मस्त है। और मेरी सासू माँ तो
कैसे है वैसा नहीं पूछ रहा हूँ, है किधर?
वो, वो, वो फोन में
फोन में है? वो उस पे पिस्कर पे रख, पिस पिस पिस्कर
स्पीकर।
आ पता है पता है। आ नमस्कार समधी जी, कैसे हैं आप?
नमस्कार अन्ना साहब।
<laughs> अरे किधर है आप? आपके जावाई बापू, हम सब लोग राह देख रहे हैं आपकी।
हाँ अन्ना साहब, वो जमाई बापू बहुत सारा प्यार करते हैं ना सबको, तो।
अरे प्यार क्या, पूजा करता है वो। अपने ससुराल में कौन कहा कैसा कितना महान है, हमेशा उसके बारे में बात करते रहता है। लेकिन फिर भी हमें कोई आपत्ति नहीं है, क्योंकि हमारी भारती बहू भी अपने ससुराल वालों का अधिक से अधिक ध्यान रखती है। हमारी सारी बहुएं एक से बढ़ के एक है। हाँ। <laughs> इसीलिए तो देखो ना, अभी पग फेरा की रस्म के लिए हम आपके घर पे आ रहे हैं। आप कभी पहुंच रहे इधर?
अरे मैं यहाँ महादेव पेट के बाहर रिक्शा में आपकी राह देख रहा हूँ।
अच्छा अच्छा, हाँ वो रिक्शा को आने नहीं देते, हम पहुंचते हैं बाहर। <laughs> चलो चलो निको यार।
गायत्री बेटा, बेटा ये हम क्या सुन रहे हैं?
बिल्कुल सही सुन रही हैं मम्मी आप।
मैंने कहा था ना, रिवाज, परंपरा ये पूरी होकर ही रहेगी।
इसलिए मैं भारती भाभी के घर जा रही हूँ। उनके बाबा के हाथ से निवाला खाकर अपने पग फेरे की इस रस्म को पूरा करूंगी।
चलो चलो गायत्री बेटा, क्या तुम भी आयरे गहरे नत्थु गहरों के साथ बातें करने लगी। चलो बाड़ा, चलो अभी चलो जल्दी। <laughs>
देखा आई, इसे कहते हैं जैसे को तैसा। <laughs> अन्ना की पीठ पीछे वो उर्मिला वहीनी पगफेरे की प्लानिंग कर रही थी, लेकिन गायत्री ने बरोबर जवाब दिया।
लेकिन उर्मिला वहीनी और महेंद्र भाऊ का चेहरा देख के मेरा तो दिल भर आया।
आई, तुझे उनकी पड़ी जिन्होंने अन्ना को इतना बड़ा धोखा दिया? उनका चेहरा देख के तेरा दिल भर आया। तू भूल गई उनकी वजह से अन्ना के दिल पे क्या बीती।
मैं तो रो पड़ा था बेचारे अन्ना की भरी हुई आंख देखकर।
तू और रो पड़े? अच्छी तरह से जानती हूँ मैं केशव तुझे। मुझे तो शक है कि अभिषेक और महेंद्र भाऊ ने तुम्हारे अन्ना के साथ जो कुछ किया उसमें तुम भी उनके साथ मिले हुए थे।
मैं? तू मुझे इतना गिरा हुआ समझती है? नहीं नहीं, अब तो तू ये भी बोलेगी कि गायत्री को भारती बहनी के घर जाना चाहिए पगफेरे के लिए, ये आइडिया भी मैंने ही दिया था। नहीं नहीं आई, ऐसा बिल्कुल मत सोचना। सबको पता है कि गायत्री ने ही अपना विचार सबको बताया है। <laughs> गायत्री, यही मौका है महेंद्र भाऊ और अभिषेक को जवाब देने का। हाँ, यही मौका है, बोल दे, सुना दे। ऐसा मैंने कुछ भी नहीं बोला था गायत्री को। हाँ।
जिद्दी जिद्दी है वो, जिद्दी जिद्दी, इतनी जिद करती है, जिद्दी है वो, जिद्दी जिद्दी, इतनी जिद करती है।
महेंद्र, महेंद्र बंद हो जाइए अभी, ये टाइम नहीं है खिलौना बनने का, चुप रहिए।
जिद्दी, जिद्दी,
लेकिन मैं चुप नहीं रहूंगी। गायत्री अपना घर छोड़कर वो बाई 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 के घर गई पगफेरा करने के लिए। अपने पापा को छोड़कर वो बाई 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 के बाबा के हाथ से निवाला खाएगी। एक काम करते हैं महेंद्र, अभी के अभी वो बाई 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 के घर के नीचे जाके धरना देते हैं। नहीं नहीं धरना नहीं, धरना नहीं, अन्ना भाई हाय हाय के नारे लगाते हैं। नहीं नहीं नारे नहीं, पत्थर पत्थरबाजी करते हैं, पत्थर मारते हैं उसके। नहीं नहीं नहीं, दंगा फसाद, दंगा फसाद फाइनल। महेंद्र।
अरे चुप करने हवे, इसमें भारती का क्या कसूर है?
हाँ मम्मी, जरूर गायत्री ने जिद की होगी, और आपको तो पता है गायत्री कितनी जिद्दी है।
जिद्दी जिद्दी है वो, जिद्दी, इतनी जिद करती है वो, जिद्दी है वो, जिद्दी।
अरे क्या तू नहीं है वापस चाबी मार दी खिलौने को।
जिद करती है वो, जिद्दी जिद्दी है।
महेंद्र बस चुप।
हाँ
वैसे तेरी बात तो बराबर है, इसमें बेचारी बाई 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 का क्या कसूर? वो तो इतनी लाचारी से हमारी तरफ देख रही थी नहीं? उस बेचारी के चेहरे पर अगर भाई मैं क्या करूं ऐसा साफ साफ लिखा हुआ दिखाई दे रहा था। लेकिन झगड़ा तो मैं करके ही रहूंगी आज। जय सूर्या बेन, ओ जय सूर्या बेन।
ए, तेरी मम्मी को श्रीलंका का क्रिकेटर बना दिया इसने।
एक बार झारखंड बहन करके भी बुलाया था।
अरे समधी जी संभालिए।
मस्त है ना रिक्शा, रेयर इंजन है। देखा कैसे स्पीड ब्रेकर पे हम लोग ऐसे मस्त उछलते हैं।
हाँ अन्ना, चाली के सारे बच्चे बाबा को बोलते हैं, काका ऊँट पे बिठाइए ना, ऊँट पे बिठाइए ना।
आ, आ, सचमुच ऊंट सवारी जैसा ही लगता है। मैं भी पहले ऐसी रिक्शा में कभी नहीं बैठा।
आनंद लीजिए, आनंद लीजिए अन्ना।
आनंद।
अरे इसमें गाना भी बजता है।
हाँ लगाओ, टेप लगाओ।
वाह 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 वाह, बहुत सुरीला गाना है। लेकिन लगता है आपका ये सीडी प्लेयर का गला थोड़ा बैठा हुआ है, गले में खराश बिरस हो गई ऐसा लगता है।
नहीं नहीं समधी जी, प्लेयर तो मस्त है, सीढ़ी थोड़ी खराब है।
तो सीढ़ी बदल दीजिए ना।
अरे नहीं नहीं, ये शक्य ही नहीं है। ये एक ही सीढ़ी है बाबा के पास, दो हज़ार दो से बजा रहे हैं।
ये सीढ़ी बाबा को मिली थी।
अरे वाह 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 वाह, कौन सी स्पर्धा में मिली थी?
स्पर्धा बिर्धा में नहीं अन्ना, रास्ते पे मिली थी।
<laughs> रास्ते में मतलब कुछ बच्चे इससे मिट्टी खोद रहे थे, मैंने डांटा उन्हें, ये कोई मिट्टी खोदने की चीज है, इसमें तो गाना बजता है, दे दो मुझे। तब से इसे बजा रहा हूँ।
ए, भारती, भारती तुम्हारा फेवरेट अंतरा आया।
हाँ? हाँ, हाँ।
ये ये ए, थोड़ा आवाज कम कर। हा? अरे ये भाषा कौन सी है ये?
भाषा तो मालूम नहीं, लेकिन संगीत संगीत बढ़िया है कि नहीं?
<laughs> अप्रतिम, इनको ये संगीत मस्त लगता है।
अरे ओ जय सूर्या बेन, अब बाहर क्यों नहीं आ रही है आप?
उर्मिला, उनका नाम ज्योत्सना है। जयसूर्या बहन कह के बुलाएगी तो कैसे आएगी वो बाहर?
आप चुप रहिए। जय सूर्या बेन।
हाँ आई आई उर्मिला वहिनी आई। क्या हुआ?
देखा, सबको पता है कि मैं किसको कौन से गलत नाम से बुलाती हूँ। एक आप ही बस बाल की खाल निकालने बैठ जाते हो। जय सूर्या बेन, आपने हमारी गायत्री को रख लिया है ना अपने घर में, इनको भी लेके जाइए।
उर्मिला वहिनी, आपने ये बताने के लिए मुझे बुलाया?
अरे मुद्दे की बात पे आना तू उर्मिला।
Sorry sorry.
मुद्दे पे मैं लेके आता हूँ पापा। आई सबका तो ठीक है, लेकिन तूने भी नहीं रोका गायत्री को। क्यों जाने दिया उसे भारती वहिनी के घर? आप लोगों को मुझसे बैर है ना, लेकिन इनका क्या कसूर है?
पिता का हक छीन लिया उसने मुझसे।
बाबा, आप मेरे पग फेरे की रस्म करवाने के लिए राजी हो गए, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अरे बेटा, हम गरीब को तुमने ये मौका दिया, इसलिए उल्टा तुम्हें ही धन्यवाद देना चाहिए।
बाबा, गरीब वो होते हैं जिनकी सोच श्रीमंत ना हो, जो आशावादी ना हो।
बरोबर बोली मेरी बेटी गायत्री, बरोबर बोली। शोर में से भी संगीत ढूंढ निकालने वाले को आशावादी कहते हैं हम। आई आई जरा ये रिक्शा थोड़ी धीरे चलाइए आप। क्या है ना, अभी दो तीन बार मेरे मुंह में से मेरा दिल निकल के बाहर आ गया था, फिर मैंने कैच पकड़ लिया और वापस अंदर डाल दिया, तो अभी बच गया। हाँ, थोड़ा सा संभालना। और और ये संगीत तो
बढ़ाओ बढ़ाओ बढ़ा दो बढ़ा दो बढ़ा दो।
आइए, घर कितनी दूर है अभी आपका?
आप कह देना गायत्री से, अब मैं भी नहीं चाहता मेहरबानी उसकी, मैं अपने हाथों से खिलाना ही नहीं चाहता नहीं वाला उसको।
इतना बड़ा छल किया उसने हमारे साथ, इतना ऐसा छल कोई करता है क्या किसी के साथ? है महेंद्र?
तो
अब इन दोनों के सामने तो देखकर मैं ये बोल भी नहीं सकती कि इतना बड़ा छल कोई करता है क्या किसी के साथ। लेकिन ज्योतिरादित्य बेन, मेरा तो ठीक है, लेकिन ये बेचारे महेंद्र ने कितनी मेहनत करके क्या क्या बनाया था पता है अपनी बेटी के लिए अपने खुद के हाथों से। रुको मैं बताती हूँ आपको, खस तो ये देखिए, वड़े, सब्जी, पुलाव, खीर और क्या क्या नहीं बनाया।
अरे वाह, गेहूं की आधी बनाई है।
अरे ये गेहूं की पूरी है।
हाँ लेकिन दो है ना।
तो?
हाँ तो दो आधी मतलब एक पूरी हुई ना।
अमोल, तू मुंह बंद कर।
ज्योत्सना भाभी, आप गायत्री से कह देना कि अब मैंने भी अपना मुंह बंद कर लिया है। अब मेरे मुंह से मेरी बेटी, हमारी दिकरी, ये सब नहीं निकलने वाला। क्या समझती क्या है वो अपने आप को? वो नहीं आएगी तो पग फेरे की रस्म नहीं होगी? होगी, अब तो पग फेरे की रस्म होगी, आप लिख लीजिए। Take it from me.
अन्ना, अभी हम रिक्शा से उतर गए हैं।
<laughs> ओह, तेरे ससुर ने ऐसे रिक्शा चलाई, इतना उछाला कि अभी खड़े खड़े भी ऐसा लगता है कि स्पीड ब्रेकर आएगा और मेरा सर टकराएगा। आई गो।
भारती की आई मेरी सासू माँ पेस्ट कंट्रोल में मेन है।
हाँ अच्छा।
आप पेस्ट कंट्रोल कंपनी में काम करती हैं?
अरे नहीं रे नहीं, काम नहीं करती, मुफ्त सर्विस। वो क्या है ना, हमारे चाली में किसी भी घर में चूहा छिपकली घुस जाते, सब लोग बहुत डरते, पर मैं ना किसी से नहीं डरती, इसलिए सब लोग मुझे ही बुलाते। और मैं तो ये बेलन लिया और फटाक और गया।
दो, दो, दो दो बेलन होंगे इनके पास, एक बेलन रोटी बेलने के लिए और दूसरा फटाक के लिए। तू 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 चिंता मत कर। हाँ, आ, आ, आपके पास दो दो बेलन है ना, और आप रोज धोते भी है ना बेलन?
हाँ हाँ,
धोती धोती।
एक बार तो ये बड़ा चूहा मैंने मार दिया। एक गौ मैं मारना नहीं चाहती थी, पर क्या है ना, गलती से बेलन जरा जोर से लग गया और पूरे बेलन पे ऐसा खून खून खून।
वो ये वाला बेलन नहीं था ना, वो दूसरा बेलन था ना।
हाँ हाँ, वो तो मैंने फेंक दिया अन्ना।
फेंक दिया फेंक दिया, शाबाश।
आ, बेटा खाने में ना रोटी, शीरा और खिचड़ी बनाया है।
शीरा, सब्जी कौन सी है?
अब सब्जी मैं लाई थी और बनाने वाली भी थी, पर खराब निकली।
हाँ तो ब, ब, ब,
आ, वो आई रोज रात देर से जाती है ना सब्जी लेने। दुकानदार दुकान बंद करता है तो बची कुची सब्जी सस्ते में दे देता है ना, तो फायदा होता है। <laughs> बगैर सब्जी के चलेगा ना गायत्री?
भारती भाभी, ये सिर्फ मेरे पगफेरे की दावत नहीं है, मेरे अन्ना का सम्मान और परंपरा संभालने का अवसर है ये। और आपने अवसर संभाल लिया, वही बहुत है। आप जो बनाएंगी वो मेरे लिए प्रसाद होगा।
देखिए अन्ना, मेरी सासू माँ रो पड़ी।
हाँ, इसमें इतना इतरा क्या रहा है गाड़वा?
नहीं, वो वो बेचारी की आंखों का समंदर।
अरे बाप रे, समंदर।
मैं मैं वही बोलने जा रहा था अन्ना। बाबा ऐका, समंदर खारा होता है क्योंकि होता है उसमें नमक।
हाँ, वाह वाह वाह
अचार खारा होता है क्योंकि होता है उसमें नमक।
वाह
तो अचार समंदर एक हुए, अत्याचार बवंडर एक हुए।
वाह वाह वाह, गीतकार जाओ बापू, वाह शाबाश। समधी जी आपकी तो चांदी है, जब जी चाहे गीत सुनने को मिलता है। आप सच में नसीब वाले हो समधी जी, आपके घर में गीतकार पैदा हुआ है, वाह।
आ, लेकिन अभी आ, ये गीतकार प्रभाकर के मुंह में कुछ खिला मिला दीजिए ताकि इसका मुंह बंद हो जाए। खिला देंगे ना? बोलिए। हाँ।
हाँ।
अमोल, मैंने तुझसे कहा था ना कि पग फेरे का भोजन होगा तो तू थाली लगा दे, कहा था कि नहीं?
हाँ तो लगाई ना थाली मैंने,
तो मुझे दिख क्यों नहीं रही है?
इधर होगी तो दिखेगी ना।
हाँ? तो कहां लगाई है तूने थाली?
वो दिगंबर है ना जो बाजू की गली में वो दो मुर्गों के बीच में लड़ाई करवाता है, वहां पे
वहां जाकर थाली क्यों लगाई तूने?
दिगंबर ही बोला मुर्गा फाइट मुर्गा फाइट मुर्गा फाइट, विराट जीतेगा या विलियमसन, लगाओ लगाओ जो लगाना है लगाओ। तो मैंने थाली लगा दी।
चतुर, ये भगवान क्या करूं मैं इसका? अब उर्मिला, आरती उतार, इसकी आरती उतार।
हाँ, इसका पग फेरा थोड़ी करना है।
मम्मी।
क्या समझती क्या है वो अपने आप को? वो नहीं आएगी तो पग फेरे की रस्म नहीं होगी? होगी, अब तो पग फेरे की रस्म होगी, आप लिख लीजिए। Take it from me.
हाँ, एक मिनट एक मिनट, दरवाजे पे ही रुकना, हम लोग आ रहे हैं अभी, एक मिनट। अब तेरी आंखों में आंसू क्यों आ गए?
मेरा भी पगफेरा हुआ नहीं था आंटी, मैंने भाग के जो शादी की थी। ये मेरा नसीब है कि आज मेरा पगफेरा हो रहा है।
हाँ हाँ वे, तू भी हमारी दिकरी ही है।
आपके और अन्ना के बीच में जो कुछ भी लफड़ा है उसे मैं सुलटा के रहूंगा, मां कसम।
धीरे धीरे अन्ना भाई का ट्रांसमीटर इधर ही खड़ा है। <laughs> आ, आओ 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 आओ, खाना खाते हैं, आओ जय शुरू भाई आओ।
अरे मेरा नाम जयंत है, क्या आप भी?
हाँ भाई हाँ, सेम हवे, अभी शुरू हो या अंत हो सब एक ही होता है, सेम।
ऐसे शुरू होगा तभी तो अंत होगा। कोई समझता ही नहीं है।
<laughs> हाँ हाँ हाँ, समझदार भूगोल बराबर है। अभी खाना शुरू करें।
हाँ, आज मैं विभा को अपने हाथों से खाना खिलाऊंगा।